नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं MASTER Video Official और टेक्नीशियन का Form भराना शुरू हो गया है। रेलवे में Form कहाँ से भरे हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। भले ही लोग कहते हैं कि टैलेंट होना चाहिए, पर अगर रेलवे में किस्मत नहीं साथ दे रहा या गलत जगह Form भर दिए हैं तो नौकरी भूल जाओ। क्योंकि अगर आप एनटीपीसी ग्रुप डी किसी का भी देख लो तो कहीं कहीं सौ नंबर वाले को भी जॉब नहीं मिला और कहीं कहीं पचास नंबर वाले भी जॉब ले रहे हैं। तो यहाँ आप ये तो नहीं कह सकते कि किस्मत साथ नहीं देता है। तो अभी हम पिछला जो भी एग्ज़ाम हुआ है, चाहे एनटीपीसी देख लो, ग्रुप डी देख लो, या इससे पहले भी कोई एक एएलपी का हुआ, जो भी एग्जाम हुआ है उसका भी हम Cutoff साझा करने वाले हैं जोन वाइज, ताकि एक आपको एक आइडिया लग सके। पर इससे पहले बता दें, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसमें आपको टेक्स्ट बुक का प्रैक्टिस सेट हेल्प करेगा। अभी ईयरली पास जो है, जिसका प्राइस पाँच सौ के आसपास होता है, वो अभी शिवरात्रि का सेल चल रहा है आठ से लेकर दस तारीख के बीच, जिसमें आपको ये दो सौ उन्नीस रुपये में मिलेगा। और जो ईयरली पास प्रो होता है, जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी मिलेगा, वो अभी तीन सौ सात रुपये मिल रहा है अगर आप mvo कोड यूज़ करेंगे तो। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कोड यूज़ करना है mvo, मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। साथ ही अगर सिलेक्शन आप ले लेते हो तो आपको फुल रिफंड भी मिल जाएगा। अब अगर आप इस चार्ट पे नज़र डालो तो ये हमने एएलपी का रखा हुआ है यहाँ पे, ये ग्रुप डी दो हज़ार अठारह का है, यहाँ पे ग्रुप डी दो हज़ार उन्नीस का है और ये एनटीपीसी दो हज़ार उन्नीस में जिसमें हम लोग ज्वाइन हुए उसका है ये। यहाँ पे Cutoff आपको जो रेंज है वो बहुत लंबा दिख रहा होगा सत्तावन से। तो एक तरफ मैंने एससी का लिखा हुआ है, एक तरफ जनरल का रखा हुआ है, यानी इस बीच में Cutoff गया हुआ था। तो आप अपने कैटेगरी के हिसाब से, नहीं तो मेरा तो अगर मानो तो आप जनरल के लिए फाइट करो तभी रिजल्ट आता है। अगर आप कैटेगरी के लिए फाइट कर रहे हो ना तो आपका तैयारी गड़बड़ा जाता है, इसलिए जनरल के लिए फाइट करो ज़्यादा सही होता है। एएलपी technician का मैं नहीं रखा क्योंकि इसका डाटा एग्जैक्ट आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि अगर आप एएलपी की बात करो तो उस टाइम पहले तो Cutoff आया हुआ था, लेकिन फिर हल्ला गुल्ला हुआ और उसके बाद जो थर्टी परसेंट पे होता है वो सबको क्वालिफाई कर दिया गया था, तो वो Cutoff आपके लिए कोई मायने नहीं रखता। अब ऐसा नहीं होगा, अब आपको फाइट करना होगा रियल वाला। तो अगर आप देखो अहमदाबाद का मतलब कैसे फ्लक्चुएट किया है, तो अब ये किस्मत पे होता है कि किस जोन से कहाँ Form भरा गया, वो भी सजा करते रहेंगे टाइम टू टाइम। पर ये देखिए अहमदाबाद में दो हज़ार अठारह के ग्रुप डी में संतावन से लेकर इकहत्तर के बीच रहा था, वहीं दो हज़ार उन्नीस में इक्यावन से बासठ रहा और एनटीपीसी में अड़तालीस से लेकर बहत्तर रहा। इसको आप एक मॉडरेट जोन जो है वो कह सकते हैं, मतलब ना ही बहुत हाई ना ही बहुत लो, ठीक है ना, ये एक एवरेज जोन है। अजमेर की बात करें तो अजमेर में एनटीपीसी में आप देखो यहाँ पे सतहत्तर चला गया था, ये काफ़ी हाई रहा था सतहत्तर। अगर आप दूसरा जोन देखो तो किसी किसी जोन का पचहत्तर से ऊपर रहा था, जिसमें एनटीपीसी में अजमेर जोन का भी रहा था। यहाँ पे अगर आप देखें अठारह में तो साठ से लेके तिहत्तर के बीच में रहा था, वहीं दो हज़ार उन्नीस में अड़तालीस से लेके अड़सठ के बीच में ग्रुप डी में रहा। तो ये कह सकते हो फ्लक्चुएट करता है। अजमेर जोन जो है काफ़ी फ्लक्चुएट करता है, जैसे बिहार का पटना जोन है ना, मतलब कोई पता ही नहीं चलता, कभी कभी आसमान छू लेता है, कभी कभी ज़मीन पे आ जाता, जैसे एएलपी में हुआ था पिछली बार।
अगर इलाहाबाद की बात करें तो ये भी मॉडरेट जोन में आता है, बहुत अधिक कभी नहीं इसका बढ़ता। इलाहाबाद का अगर नहीं, इलाहाबाद में ये एनटीपीसी में बढ़ गया था, नहीं तो ये एक मॉडरेट में रहता है। यहाँ पे आप देख सकते हो पचास से चौहत्तर जनरल का यहाँ पे अधिक रहा है, नहीं तो ये पचास इस तीनों में लो है। यहाँ पे देखो 48 और यहाँ 47, यानी S C S T candidate के लिए ये जोन काफ़ी बढ़िया है, लेकिन जनरल ओबीसी के लिए ये जोन खतरनाक हो जा रहा है। बेंगलुरु की बात करें तो ये इस बार का काफ़ी अच्छा जोन रहा था, एनटीपीसी हो चाहे ग्रुप डी हो, हमेशा से ये एक अच्छा जोन रहा है, ठीक है ना। बेंगलोर अच्छा जोन रहा है, इसको अपने कह सकते खराब। भोपाल की बात करें यहाँ पे आप देख सकते हो अंठावन हाई जोन रहा था ये, अंठावन से बहत्तर, चालीस से पैंसठ, ग्रुप डी में कम रहा था, लेकिन वही एनटीपीसी का भी देखें तो बहत्तर, ये थोड़ा हाई जोन जो होता है ना उसमें आ जा रहा है। जैसे अजमेर का मैंने जी कहा जिक्र, इलाहाबाद का जनरल ओबीसी के लिए, भोपाल भी, ये तीनों जोन यहाँ पे खतरनाक जोन हो गया। देखिए इस बार कहाँ से कितना Form भरा जाएगा वो तो मेन फैक्टर होता है, लेकिन पुराने की अगर बात करें, मैं पुराने की बात करूँ तो भुवनेश्वर का अगर देखें तो ये एक एवरेज जोन में आता है, क्योंकि देखो मैक्सिमम इसका 73 है और यहाँ भी 71 और यहाँ 66, यानी इस सब में से अगर देखो तो आप ये ठीक ठाक ही है। भुवनेश्वर एक एवरेज जोन रहा है हमेशा से। बिलासपुर की बात करें तो ये 70, यहाँ पे 68, तो ये भी Cutoff जो है इसका भी कम जा रहा है बिलासपुर का। चंडीगढ़ का अगर आप देखो तो चंडीगढ़ का इस बार बहुत गया था एनटीपीसी में, आप देख सकते हो 46 से लेके 82 पॉइंट। और हाँ एक चीज़ बता दें, जैसे एनटीपीसी में C B T one, C B T two हुआ था, तो ये सी बी टी वन का है, ठीक ना, इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखिएगा। ग्रुप डी में जो मेरिट बना था उसका बात किया जा रहा है, ये भी मेरिट बना था उसका बात किया जा रहा है, परसेंटाइल में नहीं, नंबर की बात कर रहे हैं, परसेंटाइल में थोड़ा बढ़ गया था। चंडीगढ़ का ये रहा, चंडीगढ़ में देखें तो हाई Cutoff रहा था इसका 55 से लेकर 75 तक, 57 से लेकर 70 तक और यहाँ पे 82 तक, तो ये काफ़ी खतरनाक जो सीट कम होता है इसमें। चेन्नई एक एवरग्रीन जोन हमको लगता है हमेशा से, 55 से लेके इकहत्तर तक इसमें गया था, 40 से लेके 60 ग्रुप डी में काफ़ी कम गया था, और एनटीपीसी में भी 46 से लेके बहत्तर तक गया हुआ था। हालांकि चेन्नई बोर्ड के साथ जिनका एग्जाम हुआ था एनटीपीसी में लेवल थ्री की अगर बात करें, सॉरी लेवल टू का, तो क्वेश्चन काफ़ी हार्ड था, हो सकता है मेंस वाले में ऐसा फ़र्क पड़ा, लेकिन ये पीटी का है तो इसीलिए हम वो जिक्र नहीं करेंगे क्वेश्चन का लेवल का। गोरखपुर हाई Cutoff जाता है इसका, जैसे आप देखो तो चौवन से लेकर तिहत्तर चौहत्तर के बीच चला गया था, और एनटीपीसी में ये सैंतालीस से लेकर सेवेंटी सेवन, सेवेंटी फाइव से जो ऊपर है ना उसको आप कह सकते हो हाई जोन है, ठीक है ना। जैसे अभी तक आपको कितना मिला है यहाँ पे देखो, दो ऊपर एक तीन, तीन ही जोन ऐसा मिला है और एक ऊपर से अहमदाबाद था, मतलब चार जोन ऐसा मिला है जो सेवेंटी सेवन के आसपास है। गुवाहाटी की बात करें तो गुवाहाटी भी एक मिड रेंज रहता है, बस ग्रुप डी अट्ठारह वाले में काफ़ी चला गया था इसका, नहीं तो आप देख सकते हो कि ये ठीक ठाक जोन है। जम्मू कश्मीर श्रीनगर की बात करें तो ये पता नहीं चल पाया हमको, ये भी बाद में फाइनल वाले में बढ़ गया था, पर पीटी के लिए जो सी बी टी वन था उसका Cutoff हाइट नहीं गया था।
कोलकाता की बात करें तो ये काफ़ी हाई जाता है, आप देख सकते हो यहाँ पे एट्टी पॉइंट फाइव सेवन, मतलब ये हाई जाता है, ठीक है ना। ये किस्मत साथ दे तो कम जाएगा, नहीं तो कोलकाता का हमेशा हाई ही रहता है। मालदा का एक एवरेज जोन रहता है, ना ही बहुत अधिक, मतलब कम ही कह सकते हैं इसको। मुंबई की बात करें तो मुंबई भी एक एवरेज में चल रहा है, मतलब बहुत हाई नहीं है, सेवेंटी सेवन चला गया था एनटीपीसी में, पर फिर बाद में अगर मेंस की बात करें जो सेवेंटी टू हुआ था तो उसमें वो Cutoff थोड़ा गिर गया था। मुजफ्फरपुर कम रहता है, ठीक है ना, देख रहे हैं आप, कम रहता है, सीट कम रहता है, लोग भरते नहीं है। मुजफ्फरपुर और सिलीगुड़ी का सेम, सिलीगुड़ी का भी देख सकते हो, वो मुजफ्फरपुर की तरह ही रहता है, Cutoff थोड़ा कम चला जाता है। पटना की बात करें तो पटना भाई साहब सी बी टी वन में तो कम गया था, आई थिंक ये गलत है यहाँ पे, सी बी टी वन में फिर भी कम गया था, पर सी बी टी टू के बाद उसका तो बहुत बुरा हाल था। यहाँ पे ग्रुप में भी देख सकते हो सेवेंटी सेवन, ये भी बाद में मेरा सेवेंटी टू मार्क था इसमें, तो हाई Cutoff गया हुआ था पटना ग्रुप डी की बात करें तो। रांची भी हाई Cutoff जोन में ही आता है, पर एनटीपीसी में थोड़ा, लेकिन जो मेंस वाला एग्जाम था ना उसमें Cutoff बहुत हाई चला गया था, पीटी में थोड़ा कम रहा था। और इधर देख सकते हो सेवेंटी सिक्स हाई ही हुआ, और इधर भी सेवेंटी। सिकंदराबाद पता नहीं पहले कम रहता था, पर अब पता नहीं क्यों इतना हाई है, मेरा भी एटी सिक्स पे हुआ है, तो मतलब हाई Cutoff जा रहा है सिकंदराबाद का अभी आजकल में, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखो वैकेंसी भी ठीक ठाक होता है और बहुत लोग Form भरते हैं। अभी ए एल पी का आया तो बहुत लोग यहाँ पे करीब आई थिंक ढाई लाख के आसपास लोग Form भरे हैं, तो फिर इस बार भी Cutoff है ही जाएगा। सिलीगुड़ी मुजफ्फरपुर जैसा ही है, सीट कम रहता है तो लोग कम भर भरते हैं। नौकरी चाहिए तो मेरे भाई, अगर होता है ना एक प्रच्छन्न बेरोजगार है, हमको नौकरी चाहिए कहीं भी मिल जाए, तो भर लो तिरुवनंतपुरम से, बहुत कम जाता है। स्टेशन मास्टर वाले पोस्ट में इस बार ऐसा यहाँ हाल हुआ था कि जो सी बी टी टू होता है ना, जितने लोग Form मतलब एग्जाम दिए थे उससे अधिक सीट था, तो आई थिंक फोर्टी फाइव या कुछ पे उसको जॉब लग गया था, तो ऐसा हुआ था। तो फिर हालांकि लेवल टू लेवल थ्री में Cutoff बढ़ गया था क्योंकि सब लोग पार्टिसिपेट करना शुरू कर दिए थे, तो ये किस्मत का भी खेल हो गया था। तो खैर यही है रेंज, आप समझ लिए कि मिनिमम Cutoff जो एस टी का फोर्टी है और जो इसमें एक्स सर्विसमैन का इंक्लूड नहीं है, बस जनरल का ये मैक्सिमम है और इधर ये एस टी का है, इस बीच में आपका है बस आप, लेकिन मैक्सिमम Cutoff को फोकस करो। तो इस वीडियो में इतना ही, ये सोच समझ के ही Form भरिएगा, राय विचार लेके ही। खैर इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।